नमस्कार, NMF News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ बागीशा पांडे। महाराष्ट्र में महाराष्ट्र चुनाव के नतीजों के बाद जो कांग्रेस का हाल हुआ है, या फिर हम ये कहें कि जो महाविकास अघाड़ी का हाल हुआ है, अब उनके नेता लगता है बौखला से गए हैं। चुनाव आयोग पर भी सवाल उठा दिए हैं। कांग्रेस के MLC अशोक जगताप, जिनके अब बिगड़ गए हैं बोल चुनाव आयोग को लेकर, अब उन्होंने हद भी पार कर दिए। रोहित, क्या बोला है आप ही बताइए।
जी बिल्कुल, आ, मुझे लग रहा है कि अपनी ही भाषा बोल रहे हैं और भूल जाते हैं कि इस देश में एक वक्त बैलेट पेपर कैसे लूटा जाता था। वायनाड से Priyanka gandhi जीती है, मुझे लग रहा है कि उनका इस्तीफा करवा दें तब हम मान लें कि ऐसी बातें कहना कांग्रेसियों के मुंह से शोभा देती है। पीएम मोदी का कुत्ता है चुनाव आयोग, ये शब्द ashok jagtap के हैं और एमएलसी हैं महाराष्ट्र विधान परिषद में। और इस तरीके की बयानबाजी से सोच रहे होंगे कि बीजेपी का कुछ बिगड़ जाएगा, तो ये rahul gandhi के लिए एक गड्ढा खोद रहे हैं और उसी गड्ढे में Priyanka gandhi और rahul gandhi को मुझे लग रहा है कि ये लोग जमा भी कर देंगे, क्योंकि बंटाधार कर रखा है कांग्रेस का ऐसे नेताओं ने। बयान क्या है पहले एक बार दिखा देते हैं और उसके बाद फिर विस्तार से चर्चा करते हैं किस तरीके से हद पार की जा रही है। भाई जगताप और उर्फ है, उर्फ में आता है भाई जगताप, वैसे इनका नाम है ashok jagtap। ये कहते हैं कांग्रेस नेता कि मैं 45-47 साल से राजनीति में हूं, मैं अकेला नहीं हूं। महाराष्ट्र में इस तरह के नतीजे जो कि ऐसा कुछ था ही नहीं, इन्होंने मतलब महायुति कुछ किया ही नहीं, ना कि केंद्र का कोई काम यहाँ दिखा। छह महीने पहले लोकसभा के चुनाव में एक फैसला आता है, लोगों का निर्णय आता है और अचानक ये सारी चीजें होती हैं। मैं पहले से कहता आया हूं कि ये उनका खेल है, आज नहीं तो कल इस पर बात होनी चाहिए। अभी कांग्रेस ने स्टैंड लिया है और बैलेट पेपर आ जाओ आएगा। अगर विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र पर कोई सवाल उठता है तो चुनाव आयोग और सरकार को जवाब देना पड़ता है। चुनाव आयोग तो कुत्ता है, कुत्ता बन के पीएम मोदी के बंगले के बाहर बैठा रहता है। और मुझे लग रहा है कि ashok jagtap उस कुत्ते को रोज सुबह शाम देखने जाते हैं पीएम मोदी के बंगले के बगल जो सामने बैठा होता है, और उससे हालचाल मुझे लग रहा है लेते होंगे, तभी इतना पता है इनको। बाकी अगर ये कह रहे हैं कि बैलेट पेपर से, तो बैलेट पेपर लूट नहीं लिया जाता क्या भाई साहब? बैलेट पेपर मध्य प्रदेश में नहीं लूटा गया उस दौर में जब सीएम बनाने के लिए जिद हुई तो बैलेट पेपर दिल्ली ले आया गया। बैलेट पेपर उत्तर प्रदेश में नहीं लूटा गया क्या त्रिपाठी जी के चुनाव में? या बैलेट पेपर हजारों बार पानी डाल दिया गया था बॉक्सेस में? ऐसे तमाम किस्से हैं। और अगर आपको बैलेट पेपर से ही चुनाव करना है तो ये रोज की ये बात मत कीजिए। पहले कांग्रेस की कर्नाटक सरकार गिरवाइए, ईवीएम से चुनकर आई है। rahul gandhi का इस्तीफा रायबरेली से करवाइए, अपनी बहन Priyanka gandhi का इस्तीफा करवाइए वायनाड से।
बिल्कुल।
और जितने विधायक आपके जीते हैं कांग्रेस के 8-10, कितने जीते हैं वहां पे मध्य प्रदेश में?
उन बिल्कुल, मध्य प्रदेश में तो सत्रह अठारह विधायक,
17? नहीं, ये क्या कहते हैं यहाँ पे महाराष्ट्र में,
महाराष्ट्र में तो बीस तो उद्धव ठाकरे के ही हैं।
हाँ उसे उससे भी कम है।
<laughs>
जितने जीते हैं उनका इस्तीफा दिलवाइए। इसके अलावा सोनिया गांधी रायबरेली से जितनी बार चुनाव जीती हैं, बोलिए कि उस चुनाव में ईवीएम से जीती हैं इसलिए उनको खारिज कर दिया जाए।
बिल्कुल।
आप बताएंगे इतिहास जानते हैं आप इंदिरा गांधी का, जिन्होंने क्या कहते हैं कि हाईकोर्ट के आदेश पर क्या कहते हैं इस देश में इमरजेंसी लगा दी और धांधली की। वही बैलेट पेपर था ना उस वक्त। रायबरेली में क्या कहते हैं चुनाव हारी तो बवाल काट दिया था। आप लोग किस मुंह से बात करते हो भाई साहब?
संसद संसद में भी हल्ला किया बैलेट पेपर से अब चुनाव हो, बैलेट पेपर से चुनाव हो।
देखिए संसद संसद में चलिए मौजूदा वक्त में आप कर रहे हैं, एक मुद्दा बना रहे हैं। ये अशोक जगताप प्रताप जैसे लोग हैं, ये अपनी गिरेबा में झांकते नहीं है क्या कि इनके नेताओं ने नेताओं ने इस देश में कैसी लूटमारी बैलेट पेपर के साथ की है।
हम्म,
चुनाव आयोग को बता रहे हैं आप कि चुनाव आयोग आ, आ, क्या कहते हैं, मुझे तो चुनाव आयोग पे भी शर्म आ रही है। ऐसे लोगों को बैन कर देना चाहिए जिंदगी भर के लिए कि चुनाव नहीं लड़ पाओगे ना एमएलसी बन पाओगे।
सही बात है।
कुछ भी मुंह में आया खोल दिया। अरे आलोचना ही करनी है तो सही शब्दों में कर लीजिए ना।
कुत्ते जैसे शब्द कहा,
चुनाव आयोग तुम्हारा बेटा उसको कुत्ता बोल रहे हो।
मुझे लगता है rahul gandhi को भी एक बार वो क्यों ही लेंगे, वो तो वो तो सवाल उठा रहे हैं।
अरे नहीं, वो rahul gandhi को बोले, प्रियंका को बोले, सोनिया को बोले, देश से उससे फर्क नहीं पड़ता है। वो उनके क्या कहते हैं आका है, उनको कुछ भी बोलो, तुम गाली दो सुबह शाम।
पर चुनाव आयोग
चुनाव आयोग इस देश की एक संस्था है, चुनाव आयोग इस देश में चुनाव करवाता है। आरोप लगे हैं तो चुनाव आयोग ने आप जैसे लोगों को हजार बार कहा है कि आके प्रूफ कीजिए, ठीक है।
इस इस बयान के बाद जगताप कहते हैं कि मैं माफी नहीं मांगूंगा, अगर चुनाव आयोग प्रधानमंत्री और अन्य मंत्रियों के दबाव में काम कर रहा है तो मैंने जो कहा है वो सही है।
बाकी सर माफी मांगने की जरूरत ही नहीं है, बिल्कुल मत मांगिए। हाँ क्या कहते हैं, अंजामे वो क्या था कि हर साख पे उल्लू बैठा है, अंजामे गुलिस्ता क्या होगा।
बिल्कुल
तो मुझे लग रहा है कि पूरा उल्लू ही बैठे हैं इधर। ये खुद ही एक दिन माफी मांगे ना मांगे, ये खुद ही एक दिन क्या कहते हैं समा जाएंगे काल के गाल में। ये पूरी तरीके से खुद का मत सोचो भाई ashok jagtap। वो आदमी परेशान हो रहा है, पूरे देश में पदयात्रा कर रहा है rahul gandhi, Priyanka gandhi उसके साथ चल रही हैं, सोनिया गांधी इस बीमारी में भी साथ देने के लिए पहुंच रही हैं भारत जोड़ो यात्रा में।
<laughs> बिल्कुल।
वो प्रयास कर रहे हैं कि एक बार फिर से क्या कहते हैं कांग्रेस को हम ऊपर ला सकें, कांग्रेस का जो जनाधार को या उसको हम सामने ला सकें, उसको हम जोड़ सकें।
लेकिन ये तो डुबाने में लगे हुए हैं और
लेकिन आप लोग डुबाने में नहीं लगे हैं, उसका कत्ल करने में लगे हैं, मर्डर करने में लगे हैं।
डुबा तो दिया है। खैर,
और जनता को बहुत अच्छे से समझ में आ गया है कि ईवीएम का राग अलापना बंद कर दीजिए। ईवीएम का राग अलापिए तो फिर उसको प्रूव भी कीजिए, प्रूव करके दिखाइए कि कैसे आ, क्या कहते हैं हैक की जाए, कैसे किया जाए।
जहां जहां सरकार है, हिमाचल में सरकार है,
वही मैं कह रहा हूं, कर्नाटक की सरकार गिरवा दीजिए ना भाई।
गिरवा दीजिए।
एक बार फोन कीजिए कि कर्नाटक की सरकार आज से नहीं चलेगी, गाली देके वहां के सीएम आपको बढ़ाएंगे, भाग यहां से, फालतू की बात कर रहे हो, इतनी मेहनत से हमने चुनाव जीता है। अरे हम सबको छोड़ रहे हैं, हम केवल राहुल राहुल भी छोड़ रहे हैं, प्रियंका भी चार दिन पहले जीत गए हैं, उनका इस्तीफा करवाइए, उनका इस्तीफा करवाइए कि नहीं ईवीएम से जीत कर आए हो, इसी पे विरोध होगा और तब तक विरोध होगा, प्रियंका तब तक नहीं जाएंगी संसद जब तक ईवीएम पर क्या कहते हैं तस्वीरें साफ नहीं हो जाएंगी।
rahul gandhi, Priyanka gandhi, सही बात,
है हिम्मत कांग्रेसियों में तो करके दिखाएं।
सही बात है। देखते हैं, देखिए अब जो बयान दिया है जगताप ने चुनाव आयोग पर बयान दिया है, क्या एक्शन लेती है? आपने कहा कि चुनाव आयोग पर भी शर्म आ रही है, ऐसे लोगों को तो बैन ही करना चाहिए। हमारे भी यही मांग है कि जो चुनाव आयोग को इस तरह से अपशब्द यूज कर रहा है, अपशब्द बोल रहा है, ऐसे लोगों को बैन होना चाहिए। ना तो ये एमएलसी रहेंगे, नहीं एमएलए का कभी चुनाव लड़, लड़ पाएंगे। अगर ये सपने देख रहे हैं कांग्रेस में अशोक जगताप जो सपने देख रहे हैं और चुनाव आयोग पर अब इतने बेशर्म हो गए कि कह रहे माफी भी नहीं मांगूंगा।
नहीं, कांग्रेस में ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। कभी समोसे के लिए इनके सीएम जंग करवा देते हैं, कभी क्या कहते हैं कि बस कंडक्टर, कभी बस कंडक्टर और ड्राइवर सरकारी बस में rahul gandhi के खिलाफ किसी news चैनल की डिबेट सुन लेता है तो फिर उसको, उसके ऊपर कार्रवाई शुरू हो जाती है।
<laughs> वो तो हद ही पार हो गई है। हम्म।
कभी क्या कहते हैं कि ऐसे लोग बयान देते हैं। कभी अब सोचिए, Mallikarjun Kharge साहब कह रहे हैं कि ऊपर से लेकर नीचे तक बदलाव की जरूरत है, तो मुझे लग रहा है खड़गे साहब आप ऊपर से नीचे तक बदलाव कीजिए या ना कीजिए, वो आपका अंदरूनी मामला है। लेकिन ऐसे लोग जो उठते हैं सुबह शाम और मुंह खोल के भौंकना शुरू कर देते हैं, उनके मुंह पे लगाम लगाई तो ज़्यादा बेहतर रहेगा।
बिल्कुल।
थोड़ा कम भी ऊपर से नीचे तक बदलाव करेंगे तो चल जाएगा, लेकिन ऐसे ashok jagtap प्रताप जैसे नेताओं के मुंह पे थोड़ा लगाम लगाइए। सुई डोरा ना हो तो कहीं से उधार ले लीजिए, लेकिन सिल दीजिए कि बोल ना पाए ऐसे लोग। अब ये मत कहिएगा कि लोकतंत्र में बोलने की आज़ादी है, बोलने की आज़ादी है तो मर्यादा में बोलें। चुनाव आयोग कुत्ता है, इनके पिताजी की जागीर नहीं है चुनाव आयोग, जो कुछ भी उसको बोल दे।
अरे आप राजनीतिक बयानबाजी कीजिए ना,
मुझे प्रधानमंत्री narendra modi के लिए बोला, क्या बोला उससे मुझे नहीं मतलब है कि उनके बंगले के बाहर बैठा रहता है।
चुनाव आयोग को बोला दिक्कत है,
मुझे चुनाव आयोग पर बोला गया इसलिए। और कल को बीजेपी का भी कोई नेता बोलेगा, कल को समाजवादी पार्टी का नेता कोई बोलेगा, टीएमसी का नेता बोलेगा, अगर ऐसे सवाल उठाओगे तो जवाब ऐसे मिलेगा।
हम सवाल उठाएंगे। बिल्कुल, हमने अपनी राय रख दी, आप भी अपनी राय जरूर रखिए।
ठीक है, तो फिलहाल ashok jagtap को समझ, बाकी जनता ने मुंह पर तमाशा मार ही दिया, भगा दिया है बुरिया बिस्तर बांध के, मुंह दिख-, मुंह दिखाने लायक है नहीं, और हाँ, विपक्ष में नेता बैठाने लायक बचे नहीं हो, और बात कर रहे हो, बात कर रहे हैं, बात कर रहे हैं इतने ज्ञान की कि क्या कहते हैं चुनाव कुत्ता है।
महाराष्ट्र से हाँ, कौन बनेगा महाराष्ट्र में, सबसे बड़ा सवाल तो यही है। चलिए आप भी अपनी राय जरूर रखिए इस वीडियो में कमेंट कर कर, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।